किराना की दुकान करने के लिए बहुत सारे यूटूब चैनल देख लिए होंगे आपने के सामान कहां से ले, होल सेलर से ले, डिस्टिबूटर से ले, नई दुकान खोलने के लिए कहां से समाले, कहां से सस्ता मिलेगा बहुत सारे चैनल भी देखे होंगे बहुत वीडियो भी देख ली होंगे आपने वैसे भी पता कर लिया होगा तो आज की मेरी वीडियो भी कुछ इसी टोपिक पे मेरी भी बहुत वीडियो आप लोगों ने देखी होंगी किरना का समान कहां से ले बहुत मैंने भी बता रखा कि बहुत वीडियो बना रखें मैंने भी लेकिन आज इससे कुछ हट के बनाने वाला हूँ वीडियो में जो भी मेरा वीवर से मेरे सबस्क्राइबर से सब जानते हैं कि मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ वो सबूत के साथ, प्रूफ के साथ बनाता हूँ, आज भी जो मैं वीडियो बनाऊंगा न वो प्रूफ के साथ बनाऊंगा, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर है, उनको पता है कि मैं प्रूफ के साथ ही सब कुछ बनाता हूँ, वाज तक मेरी किसी भी वीडियो में कोई भ तो नमस्कार दोस्तो हो तो मैं आपका हूं रवी रवीने दर मेरे यूटुब चैनल रवी कंद दरव做 प्लगों का स्वागत करता हूं वीडियो कर लेता हूं शुरूँ दोस्तों मैंने अपनी कितीि वीडियो में बता रख़ा कि भहिया, आप किराना की दुकान का जो सामान है, वो होल सेलर से लो, सबसे पहले होल सेलर से लो, उसके बाद डिस्टिबिटर से लो, मेरे ख्याल से हर वीडियो में बताता हूँ, जब भी सामान लेने की कोई वीडियो बनाता हूँ, लेकिन आज जो मैं वीडियो बना रहा हू किसी चीज कंपनी को किसी को परबोट नहीं कर रहा हूं तो मैंने जियो मार्ट से सामान मंगाया है और उसमें मुझे लगबग लगबग डबल फाइदा हो गया वो आप लोगों के साथ थोड़ा डिटेल में बताने वाला हूं उसमें हुआ क्या है मैंने केक, चोकलेट, हुआ को कि जो इनका ब्रीकार्ट है यह इनका डारेक्ट कम्पनियों से कोन्टेक्ट होता है ठीक है तो इस अंते विश में महञगा पड़ें और लिए इनके पास यह ब्राइध से कम्पनी से आयंको सब्साइब चक La Minute आपको मेरे साइड में स्क्रीन दिख रही है आप देखिए ये बिल दिखा रहा हूं आप लोगों को इसमें दिखा देता हूं आप लोगों को ये तीन नमबर पर सीधा आपको तीन नमबर दिखाई दे रहा है इसमें लिखा हुआ है पारले हैपी एक केक जो ये केक आप लो को दिखाता हूँ यह देखिए 40 रुपी जिस पे MRP है तीन नंबर पे है जो आपको शो हो रहा है यह तीन नंबर पे और यह पढ़ा है मुझे 20 रुपे 10 पैसे का ठीक है यह तो हुआ 20 रुपे 10 पैसे का एक एक 40 रुपी जैम रुपी है तो लगबग आधा प्रोफिट हो गया एक मिनिट होड़ कर अब यह सामान आप मैं एक वीडियो शूट कर लूँ दस मिनिट के बाद आज़ो हाँ बार बेल मतब तक कर ले दर्वाजा कर देना थोड़ा बंद सोरी कस्टमर आ गया था लेकिन उसको भी अटेंड करना जरूरी है तो वो तो हुआ दूसरा एक एक मतलब आदा आदा मार्जन लगबग हो गया अब दूसरा में बात कर लेता हूं यह है पारले हैपी केक वैनिला फ्लेवर में यही है मतलब हो मैंने दूसरा निकाला नहीं यही माल लो इस पर लिखा हो है चार नंबर पे जाना आपको 23.45 पैसे जो यह नेट प्राइज है नेट प्राइज दिख रहा आपको 23.45 पैसे और क्वांटिटी कितनी है लिख यह 10 मैंने 10 केक मगाई यह पढ़ गे मुझे 234.50 पैसे का यह देखिए यही है वो केक 40 रुपे इस पर MRP है यानि के हमें यह पढ़ गया 23.45 पैसे का सीधा सीधा यह माने के चलो के 17 रुपे के लगबग आपको इस केक पर बच गे इसी तरह से ब्रिटैनिया का एक केक आता है यह देखिए यह ब्रि टेनिया गूबल्स 100 वैज फ्रूट केक 65 गराम का यह केक है 17 रुपे का पड़ता है 20 रुपे का सेल होता है 20 रुपे जिस पर MRP भी है तो इस पर आगे क्वांटिटी दिखाई दे रही आपको 5 नंबर पे बीच में यह 19 पीस मैंने इसमें से मंगाया है अब बात कर लेता ह यह देखिए यह है वो देख गया संफिस्ट का डर्क फैंटेसी 6 नंबर पे आठ पीस हैं और इस पर MRP है यह आप MRP नोट कीजिए पहले यह दिखाई दे रहा है 35 रुपे जिस पर MRP है यह मैंने इमगाया 8 पीस 140 रुपे के तो यह कितने का पड़ा 17 रुपे 50 पैसे का ल इसी तरह से केड़बरी की चोकलेट है केड़बरी की चोकलेट दिखा देता हूं मैं 40 रुपे की 40 रुपीज के आपको ये चोकलेट दिखाई दे रही है और ये पढ़ी है 32 रुपे कि इस पर मैं मर्पी शायद छोटे अक्षर में हैं ना दिखा पाऊं लेकिन आप एक बार अब ने होता है के तो मिझे आईटम को जो मुझे वहाँ से सस्ता मिला नैंach एक इअप लोग को डिए मसँ then से मिलते हैं के साथे ऐक फflowerस वी चिम भी बता दींनी सेकिन नंबर पे और चुछिए उपको शूजी रावा 500 ग्राम का packet दिखाई दे रहा है ये देखिए ये है ये है सुजी का packet ये 5 packet लिए है मैंने 20 रुपे का एक packet पड़ा है मेरको दिख रहा है आपको नेट प्राइज में 20 रुपे और quantity 5 दिख रही है अब इस पे मार पी देखिए 40 रुपे 40 रुपे इसका rate है मैं इसको 25 रुपे का sale करता हूँ पांच रुपे profit लेता हूँ ज्यादा लेता नहीं तो कहने का मतलब है कि आप कहां से भी मतलब whole seller या distributor से नहीं आप कहीं सी और से भी सामान ले सकते हो जहां से आपको सस्ता मिलता हो जियो मार्ट है इसका एक option direct company selling है उनको सस्ता पढ़ता आपको भी थोड़ा सा फाइदा हो जाता है तो ऐसे ऐसी जगह से समान ले लेना चाहिए जहां से सस्ता मिलता है उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए और मैंने इसका एक तरह से पर्मोशन भी कर दिया जियो का अला कि यह मैंने पहले बता दिया कोई पर्मोशन वीडियो नहीं है ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही मेरे खैल से आप लोगों को समझा गया होगा कि किस तरह से मैंने माल वहां से मंगा कि यह मतलब एक के साथ एक फरी वाला भी दिखा दिया इसमें तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो होने वाली है फ्रीज के उपर कोल्ड रिंगस के उपर जो कोल्ड रिंगस का फ्रीज होता है डिप फ्रीज होता हूं तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार